बहन मम्ता, स्टेज पे सारे नेतागन और बंगाल के लोगों, मैं पहले तो आप से ये कहूँ कि मैं जम्मो कश्मीर के अवाम की तरफ से आप सब को सलाम भेजता हूँ, बधाई भेजता हूँ कि आप लोग सब इकठे हैं भारत को मजबूत करने के लिए भारत आज खत्रे में है, आज इस तरह बाकी नहीं तो आप से कहा, ये एक शक्स को निकालने की बात नहीं है, ये देश बटानी की बात है, देश बेट के लिए सारे लोगों ने उसका क्या धर्म, उसकी क्या जबान, उन्होंने अपना बलिदान दिया, तब ये भारत आजाद हुआ, और आज सत्थर साल के बाद इस भारत को फिर से चनोती आ रही है, यहां आज लोगों को बांटा जा रहा है, मुसल्मान को अलग, हिंदू को अलग, सिक को अलग, बंगाली को अलग, हर एक को अलग अलग करिया जा रहा है, अभी आपने सुना, 39 से हमारे लोग आए थे, उनने सुना किस तरह आसाम में आग लगी हुई है, मनिपूर, नागा लेंड, हर जगा आग लगाई जा रही है, इस आग को बचाने के लिए, मैं हाथ जोड के, पहले तो नेता उनसे कहूंगा, कि नेता हम लोगों को इक अठे होना है, हम लोगों ने अपने मन में ये खाप लेना है, कि हमें कुर्बानी देनी है, हम अगर लोगों से कहते हैं, पहले हम कुर्बानी दे, तब बात बनेगी, अगर हम ये समझें कि मेरी जमात ही सिर्फ इस देश को बचा सकती है वो गलत है अगर इस देश को बचाना है तो हर एक ने बलीदान देना है हर जमात ने बलीदान देना है तब ये देश बचेगा आज जमू कश्मीर को देखिए किस हालत पर पहुँचाया है जमौ कश्मीर को उसके जिमवार भी यही बीजेपी है आज यह हालत है कि हर जगा लोगों को मारा जा रहा है और यह कहा जाता है कि यह लोग पाकिस्तानी हैं यह देश द्रोही हैं मैं आप चे यह कहना चाहता हूं मैं मुसल्मान जरूर हूँ मगर भारत का हिस्सा हूँ हिंदुस्तान का हिस्सा हूँ और हर कश्मीरी वो लदाक से हो जम्मू से हो इस देश के साथ रहना चाहता है आपके साथ रहना चाहता है एक अठे जीना और मरना चाहता है मगर जो उन्होंने किया इन सावे चार सालों में उन्हें हमें तोड़ दिया है हमें हर तरफ से तकलीफें दी हैं और इसलिए आपते कहता हूँ कि अगर हमने आगे बढ़ना है तो उस प्रांच से महबबत करनी है उन लोगों से महबबत करनी है और आज आपसे स्टेज से कहता हूँ ममता बहन कि बंगालियों को बहुत आना चाहिए कश्मीर कश्मीर के लोगों के साथ दिल मिलाना चाहिए मैं आपका और बंगाल के लोगों का शुक्रिया करता हूँ हमारे लोग यहाँ हैं उन्हों को आपने शर्न दिया आपने उनके साथ महरबानी की आज हमारे बच्चे और बच्चे यहां पड़ती है यह है मुहबत जो आपने हमें दी है मगर आज अगर हमने इस देश को सारी जगा यह मुहबत पैदा करनी है तो हमने बीजेपी को खतम करना है निकालना है और उसके लिए बहुत जरूरी है जैसे यश्वन सिनाजी ने भी कहा जैसे शोरी साब ने कहा हमें एक जूसे के साथ मिलके इलेक्शन लड़ना है और लड़के जैसे ने कहा एक चगा एक आदमी मुकाबला करेगा मगर दूसरी बात भी आपसे कहना चाहता हूँ यह जो मिशीन है जिसे इलेक्टरॉनिक वोटिंग मिशीन कहते है यह चोर मिशीन है इमानदारी से यह चोर मिशीन है और मैं इन जब्लीडरों से गुजारिश करूँगा इस मिशीन को खतम करना चाहिए दुनिया में कहीं यह मिशीन नई है और इस मिशीन के से चोरी की जाती है और हमने अभी इलेक्टरों में देखा है आगे भी आपसे कहता हूँ हम सब को मिलके इलेक्टर्डर्ण कमिशन में जाना चाहिए हिंदुस्तान के प्र estavam से मिलना चाहिए और इस मुशीन को भंग करना चाहिए कि लोग आजादी से कागस का वोट जैसे पहले देते थे वो ही देना चाहिए वो बहुत जरूरी है बाकी मैसे ज़्यादा कुछ नहीं कहूंगा सिर्फ यह कहूंगा कि हम सब एकठे हैं और उमीद करता हूं कि इस साल एक नई हकूमत बनेगी जो सारे देश के साथ इंसाफ करेगी सारे इंसिटूशन को ठीक करेगी और एक नया हिंदुस्तान बनाईगी जिसमें हम सब प्यार से और मितरता से रह सके और खुशी से हमारे बच्चे हमारी बहने तरकी कर सके देखिए कई सालों से विमन्स रिजर्वेशन बिल पार्लिमन पे पड़ी है ये ट्रिपल तलाग पे तो खड़े हो गए उस पे तो शुक्रू हो गए मगर और तूं के हक के लिए कोई काम नहीं किया उस बिल को पास करो तब हम मानते हैं मगर वो नहीं करेंगे इसलिए हम उमीद करेंगे कि ऐसी हकूमत आए जहां हमारी बेहनों को अपना हक मिल सके जहां वो भी ये समझे कि हम भी इस देश का हिस्सा है उसके लिए भी हमने काम करना है और मजबूत करना है हिंदुस्तान को वो मजबूत दिल से दिल मिला के करना है हिंदुस्तान मजबूत नहीं हो सकता है सिर्फ फॉज से, एर फॉर्स से, आर्मी से वो हो सकता है जब हिंदुस्तान के दिल मजबूत हो और कोई भी जो रहने वाला यहां है वो यह न महसूस करे कि हम यहां के नहीं है इसे मैं मम्ताबहन जी का शुक्रिया करता हूँ, आप सब बंगालियों का शुक्रिया करता हूँ, जो आए, दूर दूर से आए, और हम लोगों का स्वागत किया, हमारी बात सुनी, मगर अब आपका काम भी है, और हमारा काम भी है, कि हम एकक्ठे होके ये नहीं सोचें कि मैं प्रधान मंत्री बनूँगा, वो प्रधान मंत्री बाद में देखा जाएगा कौन बनेगा मगर पहले हमें एलेक्षन लड़ना है, एकक्ठे लड़ना है और एक जुटो के लड़ना है, वही राज है आगे बढ़ने का फिर से कहूंगा कश्मीर आईए कश्मीर को देखिए कि भगवान ने कितना खुबसूरत कश्मीर बनाया है और बरफ में भी देख सकते हैं और जब गर्मी आएंगी उसमें आईए और कश्मीर को देखिए और लोग उसे दिल मिलाएए बहुत-बहुत शुक्रिया जै बगान जेहन